Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY 2.0। तो आप देख रहे होंगे चेतावनी वार्निंग लिखा हुआ है इस थंबनेल पे। ये इसलिए कि मेरे को लगा कि ऑनलाइन स्टूडेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि पूरे देर तक ही हम लोग ऑनलाइन और ये सब डिस्कशन करते हैं। आप, आप लोग ऑनलाइन रहते हो, कंटेंट पढ़ते हो, सब कुछ चलते रहते हैं। मेरे को लगा कि ये बात बहुत ज़रूरी है कि आपको एक चीज़, ये चीज़ का बड़ा आइडिया रहे, क्योंकि अभी डे बाय डे ऐसा होते जा रहा है कि मेरे को लगता है कि एक स्टूडेंट थोड़ा सा भागना चाहता है कभी-कभी, उसको लगता है कि कितना पढ़ूँ, कौन सा पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ, मतलब बरसात हो रही है, बरसात हो रही है, समझ रहे हो ना। अब वो बरसात को थोड़ी देर तो एंजॉय करता है, बरसात हो रही है, पहला पहला पानी एकदम, लेकिन उसके बाद जब बरसात कंटिन्यूसली होती है तो फिर उसको भागना पड़ता है, उसको फिर अपने लिए, अपने लिए जगह खोजना पड़ता है। तो वही हो रहा है कि यूट्यूब में कंटेंट जब तक आ रहा था तो शुरू में दो तीन, एक दो, एक आधी साल पहले तो और भी अच्छा लग रहा था, लेकिन अब वही कंटेंट, वही कंटेंट के ऊपर ओवरफ्लो चालू हो गया, कंटेंट का ओवरफ्लो चालू हो गया। तो एक स्टूडेंट, एक स्टूडेंट इसलिए परेशान नहीं है, उसको तो फ्री में मिल रहा है, इट्स ओके, लेकिन उसको अभी समझना बंद हो गया कि एक, एक फेमस टीचर का कंटेंट अच्छा है या फिर एक फेमस टीचर नहीं है उसके बाद भी उसका कंटेंट अच्छा है, ये कौन बताएगा और वो कैसे पता कर लेगा। तो, अ, मेरे को लगता है कि आपको, आपके पास टाइम लिमिटेड है, इतना पता करने में तो आपका टाइम ही चला जाएगा। दो तीन चार टीचर को पकड़ लोगे तो फिर आपको तो एक सब्जेक्ट ख़त्म करने में तीन महीने लग जाएगा। तो आप थोड़ा स्मार्टली थोड़ा सा चीज़ों को सिलेक्ट करें, तो आप अपना कंफर्ट देखें, फ्रिक्वेंसी मैच करें और बहुत जल्दी डिसीजन ले, इसको बहुत लंबा ना खींचे। लॉन्ग अगर आप खींचते रहोगे, इसको उस वे में ना ले। अ, जितने भी इस ऑनलाइन एजुकेशन में जितने लोग भी जुड़े हुए, जो टीचर्स है, जो, अ, एजुकेटर है, वो लोग भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि अभी एक स्टूडेंट भी थोड़ा सा इरिटेट होना चालू होता है कई बार। आप एक, एक एजुकेटर भी गुस्सा ना करे कि कोई देखने नहीं आता है, वो भी कितना कंटेंट देखेगा, वही कंटेंट, वही कंटेंट, उस सेम कंटेंट को कम से कम पच्चीस लोग यूट्यूब में पढ़ाए हैं, दो दो सौ, तीन तीन सौ आवर्स, तो उसको भी समझ आना बंद हो गया कि वो अभी पहले जो लोग पढ़ा चुके हैं वो लोग अच्छे पढ़ाए थे कि नहीं पढ़ाए थे पता नहीं उसको, वो रिकॉर्डेड देखे या फिर अभी जो आप नया दे रहे लाइव में वो देखे, तो उस, उस, उसकी भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। एक तो उसके पास मोटिवेशन की कमी है जॉब को लेके, सिक्योरिटी इशू है उसके पास, कोई सिक्योरिटी इशू नहीं देता कि लाइफ में क्या अच्छा होगा नहीं होगा, तो वो भी वैसे भी परेशान है। इस, इस, इस परेशानी में कई बार उसको लगता है कि पढ़ाई वढ़ाई करे ना करे, तो इसलिए भी कई बार वो एंजॉय नहीं करता कंटेंट को, उसको लगता है कि पता नहीं क्या होगा। तो बस मेरा यही है कि आप, आप इस ओवरफ्लो वाली जो चीज़ें हैं उसको, उसको बहुत ही ध्यान से, आप ऐसा ना हो कि आप डूब जाए उस पानी, बरसात के पानी में पता चला डूब ही जाए आप, डूबना नहीं भैया, थोड़ा एंजॉय किए, बाहर निकले वहाँ से, वो फील गुड था, वो फील गुड था। आपको, आपको एफर्ट करना रहेगा, आपको एग्जीक्यूशन की प्लानिंग करना पड़ेगा। एक आर्ट है, यूट्यूब से पढ़ के बेहतरीन स्कोर लाना एक आर्ट है। इम्पॉसिबल नहीं है। इम्पॉसिबल क्या होता है? इम्पॉसिबल नहीं है। यूट्यूब से पढ़ के लोग नहीं लाते, क्या लाते हैं, लेकिन वो आर्ट है और बहुत कम लोगों को पता है। इसलिए कम लोगों को पता है क्योंकि आप कैसे बचोगे बाकी चीज़ों से, ये भी तो आपको सीखना होगा। तो आप ये मत सोचो कि यूट्यूब से कंटेंट पढ़ रहे हो, आप ये देखो कि यूट्यूब में अगर आप छः घंटा थे तो छः घंटे में कितने घंटे का कंटेंट पढ़े आप। यूट्यूब में अगर आप देख रहे थे सर्च करने में, सर्च करने में फिर ऐड भी आएगा ना, ऐड नहीं आएगा, हम ऐड नहीं देंगे, हम, हम क्या कोई दूसरा ऐड नहीं देगा, वो ऐड देगा, हम ऐड देंगे, वो तो पूरे पूरे लोग देंगे ना। ये तो डिजिटल मार्केटिंग है ना, YouTube is biggest marketing platform, तो हम लोग देंगे ना यार, उसी से पैसा अर्न करते हैं, तो मार्केटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देंगे तो वो टाइम भी आपका किल होता है, मार्केटिंग वाला टाइम। एक एजुकेटर आता है, वो अपने बारे में बताता है, हमारा आप वीडियो देखोगे तो हमारे वीडियो में शुरू में ऐड ही चलता है, क्यों नहीं करेंगे हम अपने प्रोडक्ट का ऐड करेंगे, दूसरे लोग भी अपने बारे में बात करते हैं, दूसरे लोग भी बताते जाते हैं, तो ओवरऑल सब लोग अपना अपना बेस्ट ट्राई कर रहे हैं। बट मेरे को लगता है कि आप अगर सीरियस एस्पिरेंट हो और आपके पास लिमिटेड टाइम हो तो आपका डिसीजन बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपकी लाइफ का डिसीजन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप, अ, कैसे इन सब चीज़ों से अपने आप को बाहर निकालोगे, कैसे अपने टाइम को सेव करोगे। तो एक बार चेक करके देखिएगा कि अगर आप एक सुबह से लेकर शाम तक यूट्यूब में थे, सुबह 10 से लेकर शाम के 6 बजे तक, और उस 10 से लेकर 6 बजे तक 8 घंटे थे, तो उस 8 घंटे यूट्यूब में, चलो उस बीच में आप ब्रेकफास्ट कर लिए, उस बीच में आप लंच भी कर लिए, ठीक है, चलो चलो 2 घंटा निकाल लिए, 6 घंटे बचा। उस 6 घंटे में आपके पास कॉपी में कितना कंटेंट आया, उस 6 घंटे में आपके पास कॉपी में कितना कंटेंट आया। ऐसा तो नहीं कि आधे घंटे का कंटेंट आया, ऐसा ना हो जाए कि 1 घंटे का कंटेंट आया। 6 घंटे अगर आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, उसके बाद अगर आपके पास कंटेंट 1 घंटे का अगर आया है, तो ये तो बिग ब्लंडर हो गया तो आपके साथ, ये तो आपके साथ ब्लंडर हो गया ना कि मतलब 6 घंटे तक आप यूट्यूब में थे, आपको पता नहीं चली ये बातें, ब्लंडर हो गया। ऐसे करके अगर आप 10 दिन पढ़े तो 10 दिन में 6 घंटे का कंटेंट हुआ, ऐसे में तो आपको जन्मों जन्मों लग जाएंगे अपनी प्रिपरेशन में। तो आप, आपको स्मार्टली देखना है कि आप अपनी जो प्रिपरेशन कर रहे हो उसको कितना अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं, कितने अच्छे तरीके से नोट्स बना रहे हैं। आपको पता तो चल रहा है ना कि आपके एक, एक एक दिन की वैल्यू है, आपके एक एक टाइम की वैल्यू है। तो इसलिए चेतावनी लिखा मैं कि, अ, इंपॉर्टेंट है। और ऑनलाइन एजुकेटर से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि वो लोग इतना ज़्यादा मतलब पैनिक ना हो स्टूडेंट के ना आने से, उनकी भी अपनी अपनी प्रॉब्लम है स्टूडेंट लोगों की, इतना पैनिक ना हो। अगर आप पढ़ा रहे हो तो बाद में अगर आपका अच्छा कंटेंट है तो लोग बाद में देख लेंगे। इसलिए लाइव अगर लोग नहीं भी है तो उस, उस, उतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। पूरे जितने भी ऑनलाइन में जितने भी एजुकेटर जितने भी लोग पढ़ाते हैं उन लोगों को इतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस चीज़ को आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और, और एक स्टूडेंट का अपना चॉइस है, उसको आपको देखना है नहीं देखना है वो आप फोर्स नहीं कर सकते, है ना। एक एक्टर ये नहीं बोल सकता कि मैं एक अच्छा एक्टर हूँ, आपको देखना पड़ेगा, उसकी चॉइस है, उसको नहीं पसंद आप नहीं देखता है आपको, तो आप फोर्स नहीं कर सकते हो। आप बस अपना बेस्ट दे सकते हो, चॉइस उसके ऊपर छोड़ दो। आप ये नहीं बोल सकते हो कि, अ, तू मेरे को देख नहीं रहा, मैं सबसे बेस्ट कंटेंट दे रहा हूँ, है ना। फिर आप उसको चिल्ला नहीं सकते, मतलब आप, आप, आप नहीं कर सकते आप, आप क्योंकि यूट्यूब को आप भी मार्केटिंग के लिए यूज कर रहे हैं, एवरीवन आर यूजिंग। तो अपना जितना भी फ्रस्ट्रेशन है वो स्टूडेंट को उतारने की किसी को भी नीड नहीं है, ठीक है। और स्टूडेंट कम्युनिटी भी अपना स्ट्रांग रहे, अपना स्मार्ट रहे, अपने टाइम को यूटिलाइज करे, अपने प्रिपरेशन मोड में करे, ज़िंदगी में आगे बढ़े। हाँ, जब कोई जो एक प्रोफेशनल पर्सन है, जो एक आईएएस ऑफिसर बन गया, पीएसयू में काम करता है, बड़े से कारपोरेट में काम करता है, फिर वो यूट्यूब को एंजॉय करता है, ऐसे पलटते रहता है, देखते रहता है, उसका एक अलग चीज़ है। ड्रीम इलेवन लोग खेल रहे, इट्स गुड. अपनी ज़िंदगी में आप अगर एक बार स्टेबिलिटी पे आ गए, अपनी ज़िंदगी में एक अच्छा अचीवमेंट ला लिए, तो ड्रीम इलेवन खेलने में क्या प्रॉब्लम? अरे ड्रीम इलेवन खेलने में क्या प्रॉब्लम है? अगर आप अपनी ज़िंदगी में स्टेबल में अगर स्टेबिलिटी आप अचीव कर लिए तो ड्रीम इलेवन खेलो, आईपीएल के मैचेस देखो डेली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब तक आप स्ट्रगलर हो आप ड्रीम इलेवन नहीं खेल सकते। जब तक आप स्ट्रगलर हो तब तक आप अपने टाइम को ऐसे वेस्ट नहीं कर सकते। इन्वेस्ट करना है आपको, वेस्ट नहीं करना है, इस चीज़ को ध्यान रखिए आप, ठीक है। तो चेतावनी है, जितने लोग भी यूट्यूब के थ्रू पढ़ते हैं एक बार थोड़ा सा चेक कर ले कि आप एक दिन में कितने घंटे का कंटेंट पढ़ पाते हो, इस चीज़ को एक बार चेक करें, ठीक है। हम लोग भी यूट्यूब में देते हैं, हमारा भी चैनल है, तो कोई भी ऐसा यूट्यूबर नहीं बोलेगा आपको, जितने लोग भी इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए लोग हैं, कोई भी ऐसा नहीं बोलेगा कि यूट्यूब में जितना पढ़ रहे हो आप एक बार चेक कर लो कि आपका टाइम यूटिलाइज हो रहा है कि नहीं, ऐसा कोई भी नहीं बोलेगा। और कभी-कभी लगता है, कभी-कभी ये भी बात है कि ऐसे प्रोफेशनली ये बात को नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि आप क्लाइंट हो, सभी के क्लाइंट हो आप, तो ऐसे नहीं बोलना चाहिए। बट मेरे को फिर भी लगता है कि मैं अपने दिल की बात रख देता हूँ, तो रख दिया मैं। क्या आप एक बार चेक कीजिए और आप, आप, आप इसको प्रॉपर वे में यूज़ कीजिए। ये एक बिगेस्ट प्लेटफॉर्म है। अलग बात है कि लो, हम लोगों के लिए ये एक बिगेस्ट मार्केटिंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है, लेकिन आपके लिए ये एक अच्छा नॉलेजेबल प्लेटफॉर्म है कि जहाँ पे नॉलेज का फ्लो हो रहा है। अब पूरा नॉलेज तो आप गेन नहीं कर पाओगे, अपने काम का नॉलेज लेके निकलो तो आपको निकलना होगा। आप ठहर जाओगे ना तो डूब जाओगे। आप अगर ठहर गए और आप सोचे कि यार मज़ा आ रहा है तो आप डूब जाओगे उस पानी में। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। मेरी बातें अगर ख़राब लगी तो उसके लिए सॉरी। अगर मेरी बात किसी को ख़राब लगती है, किसी एजुकेटर को ख़राब लगती है, किसी स्टूडेंट कम्युनिटी, किसी स्पेसिफिक स्टूडेंट को भी ख़राब लगता है तो उसके लिए दिल से सॉरी। लेकिन जो सच बात है मैं बोल रहा हूँ। फिर भी आप अपना ओपिनियन दीजिएगा इस वीडियो के लास्ट में, कमेंट सेक्शन में अपना बताइएगा कि आपका क्या ओपिनियन है इसको लेके। हो सकता है आपका ओपिनियन पॉजिटिव हो, हो सकता है आपका ओपिनियन उतना पॉजिटिव ना हो, जो भी चलेगा मेरे को, आपका जो भी ओपिनियन रहेगा वो बिल्कुल रखिएगा, बताइएगा आपकी एक यूट्यूब में स्ट्रक्चर वाइज स्टडी हो पाती है कि नहीं, या फिर आप पिछले तीन महीने का अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा, आप तीन महीने से यूट्यूब को फॉलो कर रहे हैं, छः महीने से फॉलो कर रहे हैं, तो आप कितना कंटेंट वहाँ से ले पाए हैं, तो अपने एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो वेट रहेगा आपके ओपिनियन का, जो भी पॉजिटिव नेगेटिव चलेगा, इट्स ओके. मैं अपना ओपिनियन दिया, आप अपना ओपिनियन दे सकते हो, ठीक है। Okay, thank you.